अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आप लोगों के लिए Saudi Arab की कुछ खास अपडेट लेकर। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को आपको लास्ट तक जरूर देखना है, क्योंकि जो लोग Saudi Arab में काम कर रहे हैं या फिर जो लोग Saudi Arab आना चाह रहे हैं इंडिया से या किसी अदर कंट्री से, उन लोगों के लिए ये वीडियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को Covered किया है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहली अपडेट Saudi Arab की मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उमरा की तरफ से। Saudi Arab की मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उमरा ने बताया है कि अब आप बिना इम्यून स्टेटस के, यानी कि अगर आपने वैक्सीन के एक भी डोज नहीं लिया है फिर भी आप Saudi Arab में आकर उम्रा कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और मिनिस्ट्री ने इसके साथ साथ ये भी कंफर्म कर दिया है कि अब आपको आरटीपीसीआर जैसे टेस्ट करवाने की भी जरूरत नहीं है। इससे पहले दोस्तों होता क्या था कि अगर आपको उम्रा करना होता था तो आपका इम्यून स्टेटस सरकार के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता था। अगर आपका स्टेटस इम्यून नहीं होता था तो आप उम्रा नहीं कर सकते थे। लेकिन अब मिनिस्ट्री ने इन सारी चीज़ों से आपको छूट कर दी है और अब आप बिना इम्यून स्टेटस और बिना आरटीपीसीआर करवाए भी उम्रा परफॉर्म कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि अगर आपको किसी भी तरीके का बुखार महसूस होता है या फिर जुकाम महसूस होता है तो आप सबसे पहले जाइए अपना चेकअप करवाइए। चेकअप करवाने के बाद अगर आप नॉर्मल पाए जाते हैं तो आप उम्रा करने जाइए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद दोस्तों कुछ लोग पूछते रहते हैं कि मैं Saudi Arab से इंडिया वापस गया था या फिर किसी अदर कंट्री को गया था, उसके बाद मैं वापस नहीं आया, तो मेरे ऊपर कितने साल का बैन लगेगा, 3 साल का बैन लगेगा या फिर 5 साल का बैन लगेगा। तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि यहाँ पर आपके ऊपर 5 साल का बैन नहीं लगता, सिर्फ 3 साल का बैन लगता है। लेकिन यहाँ पर एक शर्त रखी गई है दोस्तों, यहाँ पर शर्त यह रखी गई है कि आपके ऊपर जो 3 साल का बैन लगेगा उन 3 साल की काउंटिंग आपकी जो एग्जिट डेट है, जिस डेट को आप Saudi Arab से बाहर गए हैं उस डेट से नहीं की जाएगी, बल्कि आपके उन 3 साल की काउंटिंग आपके वीज़ा की एक्सपायरी डेट से की जाएगी। अगर आप आसान भाषा में समझे तो मैं एग्जांपल के लिए आपको बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए मैं आज Saudi Arab से जा रहा हूँ और मेरा जो वीज़ा है उसकी एक्सपायरी के 4 महीने अभी बाकी हैं, तो मैं अब Saudi Arab में 3 साल प्लस 4 महीने के बाद ही वापस आ पाऊंगा, इसके पहले मैं वापस नहीं आ सकता। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कंफ्यूजन में कुछ लोग ऐसा करते हैं कि अपने जो 3 साल है उनकी काउंटिंग अपनी एग्जिट डेट से ही कर लेते हैं। तो अगर आप लोग ऐसा कर रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल ना कीजिए, क्योंकि आपको एयरपोर्ट से वापस भी भेजा जा सकता है, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। और दोस्तों ये बात मैं नहीं कर रहा हूँ, ये बात Jawazat कह रही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक अच्छी बात और भी है कि अगर आप छुट्टी पर गए हैं और आपकी छुट्टी एक्सपायर हो गई तो उसके बाद आपके पास 60 दिन का टाइम रहता है कि आप अपने कफिल से बोल के अपनी छुट्टी को बढ़वा सकते हैं, उसके बाद ही आप उसी वीजा पे वापस Saudi Arab में आकर काम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपकी छुट्टी को एक्सपायर हुए 60 दिन से ज़्यादा हो जाते हैं, 61 या फिर 62 डेज हो जाते हैं, तो उसके बाद में आपके ऊपर 3 साल का बैन लग जाता है और आप Saudi Arab 3 साल तक नहीं आ सकते। और यहाँ पर आप एक हरूब की कैटेगरी में आ जाते हैं। हरूब की कैटेगरी की मतलब ये है कि अगर आप Jawazat में जाकर या फिर आपका कफिल Jawazat में जाकर आपका डेटा चेक कराता है तो वहां पर एब्सेंट फ्रॉम वर्क दिखाएगा। जैसा कि एक नॉर्मल हरूब वाले बंदे में दिखाया जाता है एब्सेंट फ्रॉम वर्क, वैसा ही डेटा आपके में भी दिखाएगा। और दोस्तों यहाँ पर अगली अपडेट Saudi Arab की पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तरफ से। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने बताया है कि इसको मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आप लोग इंडिया में देखा होगा कि जो लोग फ्रॉड करते हैं आप लोगों के साथ, वो लोग एक चेक काट के दे देते हैं आपको और वो चेक बाउंस हो जाता है क्योंकि उनके अकाउंट में पैसा नहीं होता है। हालांकि इंडिया में भी एक तरह का क्राइम होता है, लेकिन इंडिया में इतना जल्दी कोई भी अथॉरिटी इतना जल्दी एक्शन नहीं लेती। यहाँ तक कि अगर आप bank को भी जाएंगे तो bank लोग भी रिश्वत मांगने लगते हैं, ऐसा ऐसा बताने लगते हैं, तो आपके वहाँ पर कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता है और आपकी किसी भी बात की सुनवाई नहीं होती। लेकिन दोस्तों यहाँ पर Saudi Arab की पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने बताया है कि अगर किसी बंदे का चेक बाउंस हो जाता है, यानी कि उसके अकाउंट में अगर पैसा नहीं है और उसने एक चेक काट कर किसी बंदे को bank भेज दिया और वहाँ पर उसका चेक बाउंस हो गया है, तो उसके ऊपर 50,000 रियाल का जुर्माना प्लस 3 साल की जेल की सजा सुनाई जाएगी। तो ये थी इन्फॉर्मेशन जो मुझे लगे आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए। I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।